Canada से उच्चायुक्त को वापस बुलाएगा भारत। निज्जर को लेकर आज एमईए ने कनाडा के हाईकमान को तलब किया था और उसके बाद अब ये सूचना दी गई है कि।
सो, मेरी ज़ाती राय के अंदर जयशंकर साहब का ये पर्सपेक्टिव है, give a tough time to Canada, ये उनकी अप्रोच है। उनको पता है छोटी सी इकोनॉमी है, छोटा सा मुल्क है।
पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि वो बजाय खालिस्तान के लोगों को सपोर्ट करने के भारत के साथ अच्छे टर्म्स बनाए। और जहां तक कनाडा की बात है तो कनाडा जो है वो अपने लिए यकीनन एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है इस वक्त।
बाद भारत ने जिस प्रकार से जवाब दिया है उससे एक बात तो क्लियर हो रही है, भारत कनाडा को बख्शने नहीं वाला। भारत ने साफ साफ कहा है कनाडा को, आपने शुरू तो किया है लेकिन इसको खत्म हम अपने शर्तों पर करेंगे।
भारत जिस जगह पर है या भारत की जो पोजीशन इस वक्त है उसमें हर कंट्री जो है वो भारत से बात करने की कोशिश कर रही है।
तो अब एक सिचुएशन ऐसी है कि जिसमें ये चीज़ बिल्कुल कि जी आ, क्या इराक इजाज़त देता है अपनी एयर स्पेस की नहीं देता, वो फलाना मुल्क देता ही नहीं देता, पूछ पूछ कोई नहीं रहा, अब ना कोई पूछने जा रहा है ना कोई। सवाल ये है कि इस बड़ी जंग में, इस बड़ी जंग के दौरान जो कि खड़ी है तकरीबन सर पे, मैंने कहा।
उन्होंने बोला कि साहब इंडिया जो मेरे को टेरर चार्जेस में बोलता है उसको मैं ये एक एक थ्रेट दे रहा हूं कि साहब मैं भारत को तोड़ दूंगा। आप लोग वन इंडिया की बात करते हो 2047 की।
आपको मतलब माजी में भी इंडिया ने बड़ा सख्त एक्शन लिया और जो कैनेडियन डिप्लोमेट्स थे उनको निकाल दिया गया था। आज इंडिया ने फिर एक सख्त एक्शन लिया है, 20 मिनट तक मीटिंग जारी रही और उसके बाद उनको कहा कि आप चले जाएं।
ऐसा गुस्से में किया गया है कनाडा को एक तरह का रिस्पांस जो है वो भारत ने दिया है जो कि बहुत सख्त किस्म का रिस्पांस है और मेरा ख्याल है ऐसा ही होना भी चाहिए था।
ये ये खामोश था माज, ये एकदम से ये क्यों जाग उठा है? क्या तो क्या ये मैसेजिंग हो रही है बड़ी ताकतों के माबैन कि भाई अगर आपने कुछ हमारे लिए खोला तो आपके लिए भी मसाइल होंगे?
इंडिया तो आजकल सारा वो डीकोलोनाइजेशन का जितना कॉन्सेप्ट है कि गोरों पे चढ़ाई करनी है, गोरों को कहना जी अब हमें समझ आ गई आप हमारे साथ क्या दाल आते रहे हो तो
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज भारत ने कनाडा को ऐसा पटका है कि कनाडा अगली बार ऐसा करने से हजार बार सोचेगा। दरअसल हुआ यह है कि कनाडा ने भारत का एक रेड लाइन पार किया है, जिसके बाद भारत ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। भारत के जवाब से लगता है कि भारत इस बार कनाडा को नहीं बख्शने वाला। हरदीप सिंह निज्जर हत्याकांड मामले में कनाडा के हालिया कदम पर भारत ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। Trudeau शासन ने अपनी हालिया जांच में भारतीय हाई कमिश्नर संजय कुमार वर्मा को पर्सन ऑफ इंटरेस्ट के रूप में लिंक किया था। इस मामले को लेकर भारतीय विदेश मंत्रालय ने सोमवार शाम को कनाडाई कार्यवाहक डिप्लोमेट को तलब किया और उन्हें सूचित किया कि भारतीय हाई कमीशन और अन्य डिप्लोमेट्स के खिलाफ बिना किसी सबूत के आरोप लगाया जाना अस्वीकार्य है। भारत सरकार ने स्पष्ट किया है कि इस तरह के आरोपों की वजह से उग्रवाद और हिंसा का माहौल पैदा हुआ है, जिससे हमारे डिप्लोमेट्स की सुरक्षा खतरे में है। हमें मौजूदा कनाडाई सरकार पर कोई विश्वास नहीं है कि वे हमारे डिप्लोमेट्स की सुरक्षा करेंगे, इसलिए भारत सरकार अपने हाई कमिश्नर और अन्य डिप्लोमेट्स और अधिकारियों को वापस बुलाने का फैसला किया है।
इंडिया और कनाडा के दरमियान टेंशन एक दफ़ा फिर हो गई हैं। इंडिया बड़ा गुस्से में आ गया है और गुस्से में आके उन्होंने इंडिया कनाडा का जो हाई कमिश्नर है उनको तलब कर लिया है और दे ये समझ लें कि india ने बेसिकली अपना हाई कमिश्नर विड्रॉ कर लिया canada से, यानी कि चार्ज डी अफेयर्स। अब हुआ ये है कि जो इंडियन गवर्नमेंट है उसको ये बताया गया कि जो इंडियन एम्बेसडर है canada के अंदर, he is a person of interest. ये एक इन्वेस्टिगेशन जो india canada ने की है। अब हुआ यह है कि india की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उसको एक डिप्लोमेटिक कम्युनिकेशन आई है और उस डिप्लोमेटिक कम्युनिकेशन के अंदर ये बताया गया है कि जो गवर्नमेंट ऑफ india के जो लोग हैं वो पर्सन ऑफ इंटरेस्ट हैं। It means कि Justin Trudeau जो है वो टफ लाइन ले रहा है canada के ऊपर। इंडियंस कहते हैं ये एलिगेशंस हैं कैनेडियन गवर्नमेंट और Justin Trudeau की तरफ से, और canada कहता है जी कि जो सिख सेपरेटिस्ट को कैनेडियन सॉइल पे कत्ल किया गया था उसमें इंडियन डिप्लोमेट्स और इंडियन रॉ के लोग इन्वॉल्व हैं। india आपको मतलब माजी में भी india ने बड़ा सख्त एक्शन लिया और जो कैनेडियन डिप्लोमेट्स थे उनको निकाल दिया गया था। आज india ने फिर एक सख्त एक्शन लिया है और वो ये है कि जो कैनेडियन चार्ज पेयर है उसको समन किया और उसको बताया गया कि ये एलिगेशंस बेसलेस हैं, इंडियन हाई कमिश्नर और अदर जो डिप्लोमेट्स हैं, ऑफिशियल जो canada में हैं, ये अनएक्सेप्टेबल हैं और ये एक एक्सट्रीमिज्म का माहौल है, वायलेंस का माहौल है और जो Trudeau गवर्नमेंट है वो अब हमारे डिप्लोमेट्स की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को नहीं कर सकती और हमारा कोई जो जिसे कहते हैं ना किसी किस्म का यकीन नहीं है आपकी गवर्नमेंट के ऊपर और हमारे डिप्लोमेट्स की सिक्योरिटी के ऊपर। देयरफॉर उन्होंने ये फैसला किया है कि हम अपने हाई कमिश्नर एंड जो जिन डिप्लोमेट्स को टारगेट किया गया है उनको हम विड्रॉ कर लेंगे। और ये आप समझ लें कि एक नया diplomatic blow in the bilateral relations between India and Canada, जो कैनेडियन डिप्लोमेट को बुलाया गया, समन किया गया इंडियन एमईए के अंदर, 20 मिनट तक मीटिंग जारी रही और उसके बाद उनको कहा कि आप चले जाएं और इसके बाद india ने अपना हाई कमिश्नर विड्रॉ कर लिया। ये एक बड़ी देखें एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। Do not take this an easy thing. और ये आपको पता है कि जब हरदीप सिंह निज्जर के मर्डर के ऊपर ये केस बना, एक सिख सेपरेटिस्ट लीडर है canada के अंदर जो मारा गया था और Canadian prime minister Justin Trudeau ने ये on the floor of the house ये सीधी सीधी Bharat को कहा कि Bharat इसमें इन्वॉल्व है और इन्होंने फिर जारी बात है हालात जो थे वो दोनों मुल्कों के दरमियान ख़राब हो गए। और मुझे ऐसे लग रहा है कि ये चीज़ें जो हैं वो they are not going to go this easily. मेरा ख्याल ये है कि अमेरिकन्स ये महसूस कर रहे हैं, अगर if I go for an analysis, Americans ये महसूस कर रहे हैं कि we need to be tough on the Indians.
This is an outgoing administration in the United States, remember one thing. और ये जो आउटगोइंग एडमिनिस्ट्रेशन है, मैं आपको बड़े क्लियरली बता सकता हूँ, कनाडा की इतनी जिसे कहते हैं ना डिप्लोमेटिक विल नहीं है, पॉलिटिकल विल नहीं है। सो india के अंदर भी यही है कि अब ये सारी की सारी जिसे वो कहते हैं ना कि अब इंडियंस कह रहे हैं कि उनकी सारी अमेरिका कनाडा की जो सारी हुकूमत ही ऐसी है, वो तो ठीक नहीं है, फलां है, ढमकान है। अब india का जो एम्बेसडर निकला है वहाँ से, और लोग भी निकलेंगे, ठीक है जी। कनाडा से हेडलेस हो गया, आ, लोगों को वीज़े नहीं मिलेंगे। अच्छा, अब एडवांटेज india को ये एडवांटेज है कि definitely one way or the other way Canada से लोग आएंगे आएंगे आके टूरिज्म करेंगे। लेकिन अगर india उनके लिए वीज़े बंद कर देगा तो बेशक एक मिलियन डॉलर, दो मिलियन डॉलर, दस मिलियन डॉलर, बीस मिलियन डॉलर माहौल तो बनेगा। मज़े की बात यह है कि जो Justin Trudeau जो है वो उनके बारे में कहा जा रहा है कि ये पॉलिटिकल एजेंडा है, वोट बैंक पॉलिटिक्स है। india ने सीधा सीधा इल्ज़ाम लगा दिया वोट बैंक पॉलिटिक्स और Trudeau, जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, जो एक टफ लाइन लेनी है या टफ लाइन ले रहे हैं वो इसीलिए ले रहे हैं because उनको इस चीज़ का अंदाज़ा है या उनको इस चीज़ का पता है कि ये आ, हमारे लिए एक आ, जो हम स्टांस लेंगे कनाडा के ऊपर ये दुनिया देखेगी। सो, मेरी ज़ाती राय के अंदर जयशंकर साहब का ये पर्सपेक्टिव है, give a tough time to Canada, ये उनकी अप्रोच है। उनको पता है छोटी सी इकोनॉमी है, छोटा सा मुल्क है, पॉलिटिकली मैं बात कर रहा हूँ। मोदी साहब सॉफ्ट लाइन लेते हैं कनाडा के ऊपर तो लोगों ने कहना सी लो जी सॉफ्ट लाइन ले लीजिए जी, देखो जी वाइट, क्योंकि india तो आजकल सारा वो डीकोलोनाइजेशन का जितना कॉन्सेप्ट है कि गोरों पे चढ़ाई करनी है, गोरों को कहना जी अब हमें समझ आ गई आप हमारे साथ क्या दाल लाते रहे हो तो
इस बात को Bharat ने बहुत सीरियसली लिया है और कहा यह जा रहा है कि Bharat ने अपने हाई कमिश्नर को वहां से हटा दिया, यानी कनाडा से, कनाडा में जो इंडियन हाई कमिश्नर है उनको अपनी सीट से उन्होंने india ने हटा दिया है और ऐसा गुस्से में किया गया है। कनाडा को एक तरह का रिस्पांस जो है वो Bharat ने दिया है जो कि बहुत सख्त किस्म का रिस्पांस है और मेरा ख्याल है ऐसा ही होना भी चाहिए था। अगर Bharat ये समझता है कि बिल्कुल एक तरह से गलत किस्म के एलिगेशंस जो है वो कनाडा लगाए चला जा रहा है, लेकिन बात सारी ये कि कनाडा में ऐसा क्यों हो रहा है, कैनेडियन गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर रही है, इस तरफ भी यकीनन लोगों को सोचना चाहिए। और पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि वो बजाय खालिस्तान के लोगों को सपोर्ट करने के Bharat के साथ अच्छे टर्म्स बनाए। और जहां तक कनाडा की बात है तो कनाडा जो है वो अपने लिए यकीनन एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है इस वक्त। Bharat जिस जगह पर है या Bharat की जो पोजीशन इस वक्त है उसमें हर कंट्री जो है वो Bharat से बात करने की कोशिश कर रही है। हर कंट्री जो है Bharat के साथ कोई काम करने की, कोई प्रोजेक्ट्स करने की या कहीं ना कहीं।